दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से आप jio Payment Bank में ऑनलाइन तरीके से एक बैंक अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हो। और ये जो अकाउंट होगा ये जीरो बैलेंस बैंक अकाउंट है और इसी अकाउंट के अंदर आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलेगा। साथ में आप घर बैठे ही इस अकाउंट का वीडियो केवाईसी के जरिए फुल केवाईसी कंप्लीट कर सकते हो। और अच्छी बात यही गाइस, मुझे तीन साल हो गया है इस अकाउंट को इस्तेमाल करते हुए और कोई भी यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा चार्जेस या फिर चार्जेस नहीं देना होता है। इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपके पास चाहे जियो सिम हो या एयरटेल सिम हो, जो भी आपके पास सिम है आप उसी सिम को इस्तेमाल करके इसी अकाउंट को ओपन कर सकते हो। और अकाउंट ओपन करने के लिए आपके सिम की ज़रूरत नहीं होता है, सिर्फ आपको अपना केवाईसी डॉक्यूमेंट्स देना होता है, जैसे कि आधार कार्ड और पैन कार्ड, और आप इजीली तरीके से एक अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो चलिए गाइस देखते हैं किस तरह से आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। सबसे पहले आपको माई जियो एप्लीकेशन को ओपन करके मोर वाला बटन पे क्लिक करके आपको बैंक वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद welcome to Jio payment bank लिख के आ जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ फीचर्स देखने के लिए मिलता है, तो आपको प्रोसीड वाला बटन पे क्लिक करके यहाँ पर आपको वही सिम सिलेक्ट करना है जिससे आप अपना बैंक अकाउंट के अंदर लिंक करना चाहते हो। फिर यहाँ पर आपको प्रोसीड वाला बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका सिम कार्ड को वेरीफाई करके मोबाइल नंबर को वेरीफाई करेगा और कुछ इस तरह से लिख के आएगा सक्सेसफुली वेरीफाई। तो यहाँ पर हो जाने के बाद आपका मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाता है। अगर आप किसी दूसरे मोबाइल से कर रहे हो तो यहाँ पर आपको ओटीपी मैनुअली एंटर करना होता है। उसके बाद यहाँ पर आपको एम पिन को सेट करना होगा। माई jio bank account को इस्तेमाल करने के लिए आपको एम पिन डालना है, तो इसी एम पिन को यहाँ पर सेट करना है। एम पिन सेट हो जाने के बाद यहाँ पर आपको क्रिएट एन अकाउंट का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। देखिए गाइस, ये एक जीरो बैलेंस बैंक अकाउंट है और कुछ प्रोसेस होता है तो यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर आपको क्रिएट एन अकाउंट वाला बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको welcome to Jio payment bank लिख के आ जाएगा और यहाँ से शुरू होता है आपका अकाउंट ओपनिंग। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका मोबाइल नंबर को वेरीफाई कर लेता है और ओटीपी भी यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है। उसके बाद बैंकिंग का जो टर्म्स कंडीशन होता है उसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होता है। बेसिकली यहाँ पर आपको I accept वाला जो नीचे बटन है यहाँ पर क्लिक करके आपको एक्सेप्ट कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर एक्सेप्ट करते हो, जो आप सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए जा रहे हो उसका बेनिफिट और कौन सा नेम है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो Jio payment bank saving account है। मोर बेनिफिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करके बेनिफिट देख सकते हो और ऑल चार्जेस यहाँ पर आपको जीरो दिखने के लिए मिलेगा। सो अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको प्रोसीड वाला बटन पे क्लिक करना है और अभी आपको अपना आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना होगा। आइडेंटिटी के लिए यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स को एंटर करना होता है, जैसे कि आपका PAN card number, Aadhaar number को यहाँ पर आपको एंटर करना है। फिर यहाँ पर आपको टर्म्स कंडीशन को टिक करके आपको जनरेट ओटीपी वाला बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप जनरेट ओटीपी वाला बटन पे क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको आधार का कॉन्सेंट देना होता है। देखिए जो भी आपका डिटेल्स होता है आधार के अंदर, वही डिटेल्स jio Payment Bank के जरिए शेयर किया जाएगा। तो उसको एक्सेप्ट करने के लिए सेंड ओटीपी वाला बटन पे आपको क्लिक कर देना है।
जैसे आप सेंड ओटीपी वाला बटन पे क्लिक करते हो, आपका जो आधार कार्ड जो भी मोबाइल नंबर से रजिस्टर्ड होगा उसमें ओटीपी जाएगा। उसी ओटीपी को यहाँ पर आपको डालना होता है। ओटीपी वेरीफाई हो जाने के बाद यहाँ पर आपको जितनी भी आपका आधार कार्ड में डिटेल्स होता है सभी डिटेल्स यहाँ पर आपको दिखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कम्युनिकेशन एड्रेस पे आपका जो ईमेल एड्रेस है ना उसको यहाँ पर आपको डालना है और जो कम्युनिकेशन एड्रेस है उसको टिक करके प्रोसीड करना है। अभी आपको अपना फैमिली डिटेल्स को देना होता है। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको अपना मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर आपको अपना फादर्स नेम मादर्स नेम को यहाँ पर आपको एंटर करके प्रोसीड करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना फाइनेंशियल डिटेल्स को देना होता है। फाइनेंशियल डिटेल्स के अंदर सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना ऑक्यूपेशन का सिलेक्ट करना है, मतलब आप काम क्या करते हो। अगर आप स्टूडेंट हो तो आप स्टूडेंट को सिलेक्ट कर सकते हो, अगर आप कहीं जॉब करते हो तो आप यहाँ पर सैलरी वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो, अगर आप बिजनेस करते हो तो आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर आपको अपना ऑक्यूपेशन को सिलेक्ट करना है। ऑक्यूपेशन को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना सोर्स ऑफ इनकम को डालना होता है। सोर्स ऑफ इनकम को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, जो पैसा आप कमाते हो कहाँ से कमाते हो। फिर यहाँ पर आपको अपना एनुअल इनकम को सिलेक्ट करना है। उसके बाद टर्म्स कंडीशन को टिक करके प्रोसीड वाला बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड करते हो यहाँ पर आपको अपना नॉमिनी ऐड करने के लिए आएगा। देखिए गाइस, आप चाहे तो अभी नॉमिनी ऐड कर सकते हो, अगर आप चाहते हो अकाउंट ओपन हो जाने के बाद नॉमिनी को ऐड करना तो आप वो भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको स्किप फॉर नाउ का बटन दिया गया है, आप स्किप भी कर सकते हो। फिलहाल मैं स्किप फॉर नाउ वाला बटन पे क्लिक करके मैं बाद में नॉमिनी ऐड कर लूंगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको कंप्लीट एड्रेस देखने के लिए मिल जाएगा। अभी हमने जितना एड्रेस फिलअप किया था वही एड्रेस यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आपको लगता है डिटेल्स में कुछ गड़बड़ी है तो आप एडिट वाला ऑप्शन पर क्लिक करके डिटेल्स को नया वाला यहाँ पर एंटर कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पर आपको एक बटन देखने के लिए मिलेगा सबमिट वाला। आपको डिटेल्स को वेरीफाई करने के बाद सबमिट वाला बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट वाला बटन पे क्लिक करते हो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको अभी वीडियो केवाईसी करना होगा। देखिए गाइस, यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर भी देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन अकाउंट ओपन करने के लिए आपको केवाईसी तो कंप्लीट करना है और केवाईसी आप वीडियो केवाईसी के जरिए कर सकते हो, जो मैं आपको पहले बताया था। तो यहाँ पर आपको वीडियो केवाईसी करना है। वीडियो केवाईसी किस तरह से करना है उसके बारे में भी यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दिया गया है। अगर आपको अधिक जानना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको वीडियो केवाईसी करने के लिए आपका jio Payment Bank का जो भी एजेंट होगा उसके साथ आपको कनेक्ट होना है। कनेक्ट होने के बाद आपको अपना डिटेल्स को कंफर्म करके आपको पैन कार्ड को शो करना होगा और आपका केवाईसी आप कंप्लीट कर सकती हो। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको वीडियो केवाईसी स्टार्ट करने के लिए एक ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे start with call with an agent पे यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो आपको कनेक्ट करना होगा एजेंट के साथ, तो उसके लिए आपको अपना मोबाइल का कुछ लोकेशन का, माइक्रोफोन का, कैमरा का परमिशन को यहाँ पर आपको अलाउ करना होता है। अलाउ हो जाने के बाद आप यहाँ पर एजेंट के साथ कनेक्ट हो जाओगे और वहाँ पर आपको अपना केवाईसी को कंप्लीट करना होगा। केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आपको अपना डिटेल्स को कंफर्म करना है, आपको अपना पैन कार्ड को दिखाना पड़ेगा, सिग्नेचर करके भी दिखाना पड़ेगा, फिर आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो केवाईसी कंप्लीट होने के बाद जो भी आपका अकाउंट डिटेल्स रहेगा वो आप माई जियो एप्लीकेशन के अंदर दे सकती हो और एसएमएस के जरिए भी आपको इन्फॉर्म किया जाता है। सो गाइस, कुछ इस तरह से आप jio Payment Bank में एक zero balance bank account open कर सकती हो।